लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए टीवी1 इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।
Friends, today is a historic day. आज हम इतिहास बनाने जा रहे हैं। आत्मनिर्भर भारत की दिशा में आज का दिन एक निर्णायक दिन है। In the quest for a self reliant India, today is indeed a monumental day. जब हम आत्मनिर्भर भारत की बात करते हैं तो हम एक अलगाववादी भारत की बात नहीं करते हैं, एक हम अंदर झुके हुए भारत की बात नहीं करते हैं। Self reliant India is not an India of isolation. It is not an India of inward looking. It is an India which enhances its capacity and capability, develops an ecosystem as a robust asset to the global economy. Bharat अपनी क्षमता, अपनी प्रतिभा, अपने वैल्यू चेन और मैन्युफैक्चरिंग की दिशा में इकोसिस्टम बढ़ाकर भारत की बड़ी अर्थव्यवस्था को दुनिया की अर्थव्यवस्था के एक एसेट के रूप में हम बनाएँ, यह है आत्मनिर्भर भारत। उसमें हम एफडीआई भी लाएँगे, टेक्नोलॉजी भी लाएँगे, हमारा अनुभव भी है, हमारा ह्यूमन रिसोर्स भी है। तो मुझे लगा कि आरंभ में ही मैं इसको स्पष्ट कर दूँ। एक दूसरी बात जो मुझे बतानी है कि Make in India is only for India, a self reliant, resurgent and robust India is not against any country. ये दूसरा विषय मुझे लगा कि आपको बताना जरूरी है। ये तीनों स्कीम की चर्चा डडवालिया साहब ने अभी ब्रीफली बताई, थोड़ा मैं उस पर टिप्पणी करूँगा, फिर अजय साहनी प्रेजेंटेशन करेंगे, फिर आपके प्रश्नों का जो, आ, उत्तर देने में होगा मैं दूँगा, आवश्यकता पड़ेगी तो हमारे अमिताभ जी भी देंगे। लेकिन इस स्कीम के फॉर्मुलेशन में मेरे विभाग ने और नीति आयोग ने और विशेष रूप से अमिताभ जी ने बहुत पहल की है। तो मैं अपने सारे पदाधिकारियों का और अमिताभ जी का और विशेष रूप से इलेक्ट्रॉनिक क्षेत्र के सारे उद्यमियों का मैं बहुत अभिनंदन करता हूँ कि we also had a very extensive consultation with them and they also gave their inputs which has helped us to create this three schemes today which we are launching today. आज इनको हम शुरू कर रहे हैं।
मित्रों, इसके पहले कि मैं इस स्कीम पे आऊं, थोड़ा मैं भारत के इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग में हमने क्या किया है इसके बारे में हम आपको बताना चाहते हैं, बहुत संक्षेप में। जब हमारी सरकार 14 में आई थी तो देश का इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग का प्रोडक्ट था 1,90,366 करोड़। When our government had come to power, the electronic manufacturing in India was one lakh ninety thousand three double six crore. आज 18-19 में ये बढ़कर हो गया है चार लाख अंठावन हजार छह करोड़। In 4 years' time, from one lakh ninety thousand crore, the production has risen to four lakh fifty-eight thousand crore. India's global share in the electronic manufacturing has risen from 1.3% in 2012 to 3% in 2018. और सबसे बड़ी बात है कि the electronic production has surpassed the imports. ये मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं। <clears throat> बाकी एक्सपोर्ट का मैं अभी आपको नंबर नहीं दे रहा हूं, आप पूछेंगे तो विस्तार से मैं बता दूंगा। इस इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग की बढ़ोतरी में, और ये सभी इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग के सेगमेंट्स हैं, अजय के प्रेजेंटेशन में आपको बताया जाएगा। मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग ने बहुत बड़ा काम किया है। आपको मालूम है 14 में हम आए थे तो सिर्फ 2 मोबाइल फैक्ट्री थी, अब 200 से अधिक है। We have emerged as the second biggest mobile manufacturing country in the world. I wish to compliment all the manufacturers, the Mobile Association of India, all the vendors in making our call a great success in quest of Make in India. जब हमारी सरकार आई थी तो 14-15 में, आप जान लें, 6 करोड़ टर्नओवर था, आ, नहीं, वैल्यू था 18,992 करोड़, 18,992 crore, and production was 6 crore. In 18-19, it rose to 30 crore in terms of number of units and value is one lakh seventy thousand crores. So from 18,992 crore to one lakh seventy thousand crore. This has been the journey. मुझे आपको बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि आज यहाँ एक्सपोर्ट भी हो रहा है, बड़ा काम हुआ है, क्वालिटी मैन्युफैक्चरिंग हुई है।
और इलेक्ट्रॉनिक क्षेत्र में हमने 20 लाख लोगों को नौकरी दी है। मोबाइल में ही लगभग डायरेक्ट इनडायरेक्ट 7 लाख लोगों को नौकरी मिली है। तो आज जब हमारी सरकार के 6 वर्ष पूरे हो गए और मुझे इलेक्ट्रॉनिक विभाग को देखते हुए भी 6 वर्ष पूरे हुए हैं, तो आज ये मेरे लिए संतोष का विषय है कि हम लोग एक मॉडेस्ट सक्सेस प्राप्त कर सके। I wish to again compliment all the players when now I have completed 6 years as also the electronic minister of India. This modest success gives us a sense of hope. इस दृष्टिकोण से आज की हमारी ये कोशिश है कि हम 3 स्कीम लेकर के आए हैं। अ, अगर हम दुनिया के नंबर 2 मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग कंट्री पहुंच गए 4-5 से, तो हमारी इच्छा है कि नंबर 1 भी बने हम। इस दिशा में हम काम करेंगे। अब ये पूरा जो हमारी स्कीम है ये आज से लागू हो रही है। बहुत ब्रीफली मैं बता दूं, फिर अजय विस्तार से बताते हैं उसको। एक है production link incentive, 40,000 crore. Production बढ़ाओ, इंक्रीमेंटल इंसेंटिव पाओ। Increase your production, earn the incentive. Second is component manufacturing scheme, जिसमें जितने स्पेयर पार्ट्स हैं, सेमीकंडक्टर हैं इत्यादि, उसके लिए लगभग 3,500 प्लस है। और फिर तीसरा है क्लस्टर स्कीम। हम चाहते हैं कि कंपनियां आए तो उनके साथ उनकी एंसिलरी भी आए। और जिस समय कैबिनेट का फैसला हुआ था तो मैंने अपने <laughs> विभाग के सचिव की एक व्यंग्यात्मक टिप्पणी आपके सामने की थी, लेकिन बहुत जरूरी है कि हम चाहते हैं कि दूल्हे भी आए और साथ में बाराती भी आए, कंपनी भी आए और अपनी एंसिलरी की पूरी बारात भी लेकर के आए। तो ये भी हमने इसमें व्यवस्था की है मित्रों। तो ये 50,000 करोड़ रुपए का इंसेंटिव है। अभी हम क्या करने वाले हैं, दुनिया में 5-6 बड़ी कंपनियां हैं जो मोबाइल कंपनी के 80% मार्केट को कंट्रोल करती हैं।
तो अभी हमारी योजना यह है कि हम ग्लोबल चैंपियन पांच कंपनियों को इसमें हम सहयोग करेंगे। जो भी सिस्टम से कमेटी उसको फिल्टर करके लाएगी। Initially we shall pick up five global champions who under the production link incentive shall be permitted to participate. The companies or the manufacturers as the case may be. So this is the case of global champion. The second most important thing is we also want to make Indian national champions. Let Indian companies also become national champions. And the global and the local will work together to make India a good manufacturing, a talented country supporting the global chain. तो हम पांच इंडियन ग्लोबल कंपनीज को भी इसमें प्रमोट करेंगे। पांच ग्लोबल कंपनी, पांच इंडियन कंपनीज। हमने ग्लोबल कंपनी को ग्लोबल चैंपियन कहना चाहेंगे, इंडियन कंपनी को नेशनल चैंपियन कहना चाहेंगे। इन दोनों को इसका हम सहयोग देंगे। और तीसरा जो बताया क्लस्टर स्कीम और कंपोनेंट मैन्युफैक्चरिंग स्कीम, तो ये हम इनिशियली शुरू कर रहे हैं, ये आपको हम बताना चाहते हैं। मित्रों, हमारा ऐसा, हमारा इसी सोच है कि 2025 तक हम जो मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग में एक बहुत बड़ा सर्ज आने वाला है, तो डोमेस्टिक वैल्यू एडिशन 35 टू 40% हम ऐड करें बाय 2025, ये हमारी कोशिश है। और <clears throat> मैं आपको एक बात बता दूं, ये बताना इसलिए भी जरूरी है कि हमारी अपेक्षा है कि कम से कम हम 15 से 20 लाख लोगों को नौकरी देंगे, direct indirect, as a result of this incentive. In consultation with the industry, we have come to this estimation that because of the great initiative we are announcing today, we hope to generate employment potential of 15 to 20 lakh direct and indirect. और बाकी लाखों करोड़ के रूप में यहां पर इन्वेस्टमेंट आएगा, ये तो उनका असेसमेंट होगा, लेकिन हमें पूरा विश्वास है कि ये आत्मनिर्भर उदयमान भारत की दिशा में आज का निर्णय बहुत बड़ा कदम है।
आपको मालूम है कि हमारे कुछ और भी उपलब्धियां रही हैं जो इसको सपोर्ट करती हैं। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में भारत आज कंट्री में 63 नंबर पर है। We have surpassed so many scales, you know it very well. हमारा जो कॉर्पोरेट टैक्स रेट है वो भी 15% है। हमारे यहाँ 50,000 का लगभग स्टार्टअप इकोसिस्टम है जो आज दुनिया में सेकंड हो गया है। और भारत का टेक्नोलॉजी का, का ह्यूमन रिसोर्स है। तो human resource, technology, professional competence, a government fully supportive and incentivizing, and overall new image of India which has emerged under the leadership of Narendra Modi as a global power of stability, commitment, professionalism and encouraging manufacturing. ये जो हमारी पूरी क्षमता है, इसका हम पूरा उपयोग करेंगे, ऐसा मुझे लगता है मित्रों। तो आज का दिन एक बहुत ही ऐतिहासिक दिन है। इन आरंभिक टिप्पणियों के साथ मुझे लगा कि हमने अतीत में क्या किया, ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं अंत में कि सपने देखना अपने आप में गलत नहीं है, लेकिन जब सपनों की उड़ान मजबूत तभी होती है जब आपके पैर मजबूत स्थान पे खड़े होते हैं। और हमने इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग की दिशा में ये तीन गाइडलाइन लगा, लगा करके जो दुनिया में भारत की प्रतिभा को, आत्मनिर्भर भारत को एक ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग इकोसिस्टम और ग्लोबल सप्लाई चेन के रूप में जो बढ़ाने का निर्णय किया है, वो इसलिए किया है कि हमारी छह साल की सफलता है। Friend, with these words, I conclude my initial comments. Uh, I'll be taking questions after Ajay's presentation. Uh, in some questions, I would like Amitabh also to pitch in. उनकी भी समझदारी है।